बच्चों, कैकेयी अनुताप की पिछली कक्षा में हमने पढ़ा कि किस प्रकार कैकेयी स्वयं को अपराधिनी मानते हुए राम को पुनः वापस लौटने के लिए कहती हैं। और अब आगे। दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है? यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो, मत रोको मुझे कहूँ सो सुन लो, पाओ यदि उसमें सार उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊँ, राई भर भी अनुताप न करने पाऊँ। थी सनक्षत्र शशि निशा ओस टपकाती, रोती थी नीरव सभा हृदय थपकाती। उल्कासी रानी दिशा दीप्त करती थी, सब में भय विस्मय और खेद भरती थी। क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन रह सका न निज विश्वासी। अब कठिन शब्दों के साथ उनके अर्थ देखते हुए हम व्याख्या और भावार्थ पढ़ेंगे और संभावित प्रश्नों के विषय में भी चर्चा होगी। तो दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है। रानी कैकेयी कहती हैं कि हे राम, यदि मैं विशेष शपथ खाती हूँ तो यह दुर्बलता का ही चिन्ह है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है? पर अपनी निर्दोषता सिद्ध करने के लिए मुझ असहाय स्त्री के पास अब कौन सा मार्ग बचता है? यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ, यदि इस कृत्य में कि भरत को राजगद्दी और राम को चौदह वर्ष का वनवास देने में भरत द्वारा मैं उकसाई गई होंगी, भरत ने मुझे इस बात के लिए कहा हो हो तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। तो जिस प्रकार मैंने अपने पति राजा दशरथ को खोया है, उसी प्रकार प्रिय भरत को भी खो दूँ। जब प्रजाजन यह बात सुनते हैं तो रानी को रोकते हैं कि नहीं रानी, इस प्रकार आप मत कहिए। तो रानी कहती है, ठहरो, मत रुक, मत रोको, मुझे कहूँ सो सुन लो। ठहरो, मुझे यह कहने से मत रोको, जो मैं कह रही हूँ मेरी बात आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। पाओ यदि उसमें सार उसे सब चुन लो। यदि मेरी बातों में आपको कोई तथ्य नज़र आता है तो उसे आप चुन लो, उसे ग्रहण कर लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊँ, मैंने इतना बड़ा पहाड़ के समान पाप किया है, क्या फिर भी मैं चुप रहूँ? राई भर भी अनुताप न करने पाऊँ? क्या राई के बराबर जरा सा भी पश्चाताप न कर पाऊँ मैं? मुझे आप पश्चाताप करने दीजिए। थी सनक्षत्र शशि निशा ओस टपकाती, तारों से भरी रात थी और चांदनी रात थी।
और आकाश स्वच्छ था, इसलिए ओस टपक रही थी। रोती थी नीरव सभा हृदय थपकाती और रानी के इन उद्गारों को सुनकर, रानी की इन बातों को सुनकर शांत सभा भी अपना हृदय थपकाकर, अपने हृदय पर हाथ रखकर आँसू बहा रही थी। उल्कासी रानी दिशा दीप्त करती थी। जैसे टूटा हुआ तारा दिशाहीन होता है, लेकिन जिस दिशा में भी वो गिरता है, उधर प्रकाश फैलाता है, उसी प्रकार रानी भी दिशाओं में प्रकाश कर रही थी। सब में भय, विस्मय और खेद भरती थी और सबके अंदर आश्चर्य, भय और दुख की भावना को भर रही थी। क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन रह सका न निज विश्वासी। रानी कहती है कि मंथरा भी क्या कर सकती थी, वो तो मुझे भड़काती ही, वो तो यह कृत्य करने के लिए प्रेरित करती ही। जब मेरे मन ने ही मेरा विश्वास नहीं किया तो वो तो मुझे बहकाती ही, इसलिए इसमें मंथरा का कोई दोष नहीं है, बल्कि मेरे मन ने ही मेरा विश्वास नहीं किया, नहीं तो मैं राम को, राम पर विश्वास करके उसी को गद्दी पर बैठने देती, पर मेरा मन ही अविश्वासी रहा, इसलिए अब मुझे पश्चाताप करने दो। तो अब कुछ संभावित प्रश्नों पर विचार करते हैं। कैकेयी के अनुसार विशेष शपथ किसका चिन्ह है? कैकेयी के अनुसार विशेष शपथ खाना दुर्बलता का चिन्ह है। कैकेयी कौन सी शपथ लेती है? कैकेयी शपथ लेती है कि यदि मैं भरत द्वारा उकसाई गई हूँ तो जिस प्रकार मैंने अपने पति को खोया है उसी प्रकार प्रिय पुत्र भरत को भी खो दूँ। कैकेयी क्यों पश्चाताप करना चाहती है? क्योंकि कैकेयी ने बहुत बड़ा अपराध किया है, इसलिए वह पश्चाताप करना चाहती है। और अपराध क्या किया है? भरत को राजगद्दी दिलवाई और राम को चौदह वर्ष का वनवास। सबा हृदय थपका कर क्यों रुदन कर रही? रानी को इस प्रकार विवश और पश्चाताप करता हुआ देखकर सभा अपना हृदय थपकाकर रुदन कर रही है। रानी किस प्रकार दिशाओं को प्रकाशित कर रही थी? रानी एक उल्का पिंड के समान दिशाओं को प्रकाशित कर रही थी। अनुताप एवं उल्का शब्दों का अर्थ बताइए। अनुताप शब्द का अर्थ है पश्चाताप एवं उल्का शब्द का अर्थ है टूटा हुआ तारा। मंथरा दासी की बात रानी कैकेयी ने क्यों मानी? मंथरा दासी की बात रानी कैकेयी ने इसलिए मानी कि उन्हें स्वयं अपने मन पर भी विश्वास नहीं था कि राम राज्य में वह वही सुख सुविधा और वही गौरव प्राप्त करेगी जो कि उन्हें भरत के राजा होने पर मिलेगा। इसलिए उन्होंने अपने पुत्र को राजा बनाया क्योंकि उन्हें अपने मन पर विश्वास नहीं था और इसीलिए उन्होंने मंथरा की बात मान ली। तो बच्चों, इसका आगे का अंश हम पढ़ेंगे अगली कक्षा में। तब तक आप इसको लिखकर अभ्यास करिए, याद करिए।